हवेली तालुका जो है वो काफ़ी बड़ा एरिया जो है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है लॉन्चेज रहे हैं। ऐसे कौन से लोकेशन रहे हैं जो डेवलपर के लिए सबसे ज़्यादा फेवरेबल रहे हैं न्यू लॉन्चेज के लिए, यानी लोगों ने रुझान दिखाया है बड़े साइज के अपार्टमेंट में। पुणे के ईस्ट मार्केट को देखें या नॉर्थ ईस्ट मार्केट को कह लिया जाए, यहाँ पे डिक्रीज हुआ है और पुणे मार्केट सबसे बड़ा मार्केट कैसे बन रहा है, इन सब चीज़ों पे चर्चा करेंगे। इसके पाँच सालों में क्या-क्या लॉन्चेज कहाँ पे रहे हैं और उससे क्या फाइंडिंग्स निकल के आ रही हैं, ये आपके सामने रखते हैं। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का saudaghar के आज के इस नए वीडियो में। साथियों, यह है डेटा analysis का वीडियो जहां पे होता है कि किस तरीके से मार्केट आगे मूव कर रहा है, कौन सा लोकेशन सबसे ज्यादा प्रेफर्ड रहा है न्यू लॉन्चेस के लिए, किस जगह सप्लाई इंक्रीज हुई है, किस जगह सप्लाई डिक्रीज हुई है, कोविड के पहले क्या थी स्थिति, कोविड के दौरान क्या थी और कोविड के बाद किस तरफ मार्केट का ट्रेंड जा रहा है और पुणे मार्केट सबसे बड़ा मार्केट कैसे बन रहा है, इन सब चीज़ों पे चर्चा करेंगे और यह भी समझने की कोशिश करेंगे आखिर डेटा का संकेत क्या है। वीडियो को आखिरी तक देखें। यदि आपको प्रयास पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ साथ अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, क्योंकि हर वीडियो में प्रयास रहता है कि आप तक कुछ नई चीजें ले आई जाएं। तो चलिए इस डेटा analysis के वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप लोग स्क्रीन पे देख लीजिए, जो डेटा ये हम लोग दिखा रहे हैं ये आपका लास्ट का छः महीने है 2023 का, और इसके पहले का जो छः महीने का डेटा था वो हमने पहले वीडियो कवर किया हुआ है। इसमें लास्ट के छः महीनों को भी कवर करेंगे और पूरे साल का भी analysis करेंगे और पीछे यानी कि पाँच सालों में कैसे मार्केट रहा है इसका भी analysis जैसा मैंने आपको बताया यह भी बताने वाले हैं। तो अभी स्क्रीन पे देख लीजिए कि carpet area wise percentage of launches क्या रहे हैं इन लास्ट सिक्स मंथ पे। यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको zero to thirty square metre के बीच में eleven percent, thirty to forty five square metre के बीच में ट्वेल्व परसेंट और ये जो मैं आपको स्क्वायर मीटर में बता रहा हूं इसका स्क्वायर फीट भी आप कॉलम पे देख पा रहे होंगे। तो इस तरीके से आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि किस तरीके से इन छह महीनों में कौन से साइज का लॉन्चेस किस तरीके से रहा है। वहीं अगर आप यूनिट वाइज समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे वन बी एच के के बारे में भी रखा गया है, वन पॉइंट फाइव से टू बी एच के, टू पॉइंट फाइव से थ्री बी एच के, थ्री से फोर बी एच के। तो यहाँ पे ये भी देख लीजिए कि इनका परसेंटेज शेयर क्या रहा है लॉन्चेज में। इसके अलावा अगर हम टाइप ऑफ लॉन्चेज को देखें तो इसमें रेजिडेंशियल जो है वो 66% इसका शेयर है, यानी कि सबसे ज़्यादा है। उसके बाद कॉमर्शियल जो आपका 5% है और अदर का जो शेयर है वो 28% है। अदर जो लोग नहीं जानते उनको बता दें, कॉमर्शियल प्लस रेजिडेंशियल को जो है अदर में रखा गया है। इसके अलावा चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपके सामने ये डेटा, ये सीट रख दे रहे हैं, इसे एक बार देख लीजिए, फिर इसके analysis को आपके सामने रखते हैं। और ये पूरा का पूरा जो डेटा analysis का वीडियो है ये area foresight की मदद से हम लोग आपके सामने ला रहे हैं, जिसमें उनकी मदद लगातार रहती है और हमारी कोशिश रहती है कि उस डेटा से जो फाइंडिंग है वो आप तक पहुंचाए जाए, जिससे जो बायर है उसके लिए ये हेल्पफुल हो सके।
अब एक बार जो है स्क्रीन पे आप लोग जो अभी ये देखने वाले हैं, ये है तालुका वाइज कहाँ पे कितने लॉन्चेज रहे हैं और कौन सा डोमिनेंट रहा है। इसमें जो इंपॉर्टेंट तालुका है वो आपके सामने सबसे पहले रख देते हैं। जाहिर सी बात है हवेली तालुका जो है वो काफ़ी बड़ा एरिया जो है कहीं ना कहीं रखती है, जो पुणे सिटी के आसपास के जितने भी लोकेशन है वो हवेली तालुका के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है लॉन्चेज रहे हैं। वहीं अगर आप इसके बाद देखें तो आपका मुर्सी तालुका रहा है, इसके बाद पुणे सिटी और अदर बाकी जितने भी तालुका उसको मिला के देखा जाए तो वो चौथे नंबर पे आ रहा है। अब यहाँ पे हमने ईयर ऑन ईयर जो है रखने की कोशिश की हुई है, जिसमें 2020 में आप देख सकते हैं, 21 में देख सकते हैं, 22 में और 23 का हमने दो पार्ट किया हुआ है। एक तो सबसे पहले पूरा 23 का आप देख पा रहे हैं, उसके बाद 23 का जैन से लेके जून तक और फिर जुलाई से लेके दिसंबर तक, यानी कि सेकेंड हाफ। यहाँ पे आप देख लीजिए कि किस तरीके से जो यूनिट हैं उनके लॉन्चेज जो हैं रहे हैं। अब आइए सीधे आ जाते हैं इसके पाँच सालों में क्या-क्या लॉन्चेज कहाँ पे रहे हैं और उससे क्या फाइंडिंग्स निकल के आ रही हैं, ये आपके सामने रखते हैं। अब अगर आप टेबल पे देखें तो यहाँ पे हमने सीधा कैलेंडर ईयर रखा हुआ है 2019 से लेके 2023 तक का। अब यहाँ पे अगर आप देखें 2019 में तो जो टोटल लॉन्चेज आपके थे वो आपका था one lakh ten thousand five hundred ninety six. वही जो है कैलेंडर ईयर 2020 में जो है घट के 88,560 हो गया। वहीं स्लाइट इंक्रीज हुआ है कैलेंडर ईयर 2021 में, जहां पे आप देख सकते हैं 98,852 यूनिट जो है लॉन्च हुए, यानी कि लगभग 1 लाख। अगर आप देखें तो ये 88,000 यूनिट क्यों लॉन्च हुए थे 20 में, उसका सबसे बड़ा रीजन ये था कि कोविड का जो पहला वेव था वो इसी साल आया हुआ था। इसी वजह से जो 19 में आपके लॉन्चेस थे टोटल 1,10,000 के आसपास, वो सीधा ड्रेस्टिकली ड्रॉप होके आपका आ जाता है 88,000 पे। वहीं अगर आप कैलेंडर ईयर 21 में देखें तो इसे स्लाइट राइज होता है, क्योंकि उस समय 21 में सेकेंड वेव थी और उसके बाद लोगों में कहीं ना कहीं अवेयरनेस जो है कोविड को लेके वो आ गई थी। जैसे ही आप 22 का जो है डेटा देखेंगे तो इसमें आप साफ देख सकते हैं ये दोबारा प्री कोविड मार्केट पे रिज्यूम कर जाता है, इवन उससे काफी ऊपर, यानी कि लगभग साढ़े तीन से चार हजार यूनिट जो है ऊपर लॉन्च हो जाते हैं। अब अगर आप 23 में देखेंगे तो 2022 से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है टोटल लॉन्चेज में, लेकिन फिर भी पूरे पाँच सालों का अगर आप डेटा देखें तो यही जो बात कही जा रही है कि सबसे बड़ा मार्केट पिछले पाँच साल में देखें तो सबसे ज़्यादा लॉन्चेज जो है वो यहाँ पे दिख रहे हैं। एक लाख पंद्रह हज़ार यूनिट जो है इससे ज़्यादा की इन्वेंट्री मार्केट में आई हुई है। अब यहाँ पे समझने वाली बात ये हो जाती है कि किस तरह की इन्वेंट्री कहाँ कहाँ पे कैसे लॉन्च हो रहे हैं, यानी कि किस साल में कौन सी इन्वेंट्री डोमिनेंट थी और उससे क्या चीज़ निकल के आ रही है, ये समझिए। अगर आप वन बी एच के को देखें तो वो 2019 में जो एक लाख दस हजार इन्वेंट्री लॉन्च हुई थी उसमें सबसे बड़ा जो शेयर था वो कहीं ना कहीं जो है 1.5 से टू बी एच के के बाद जो है वन बी का भी था। उसमें आप देखें तो 26,000 के ऊपर जो इन्वेंट्री लॉन्च हुई थी। वहीं अगर आप इसे 2020 में देखें जब कोविड का पहला वेव आया तो इस तरह की इन्वेंट्री यानी वन बी की इन्वेंट्री में लॉन्चेज में थोड़ी कमी आ गई और 21 में काफ़ी तेजी से नीचे आ गया, क्योंकि जब वर्क फ्रॉम होम आया, लोगों को घर की वैल्यू पता चली कोविड में, तो उन्होंने बड़े घर के तरफ ज़्यादा रुझान दिखाया और मार्केट में वो चीज़ दिखी भी कि जो लॉन्चेज 2019 में प्री कोविड 26,000 थे वो सीधे 8,000 की इन्वेंट्री कम हो गई सिर्फ वन बी में ही, और वो घट के 18,000 पे आ जाती है। वही अगर आप 22 में देखें तो सेम इन्वेंट्री यानी कि 18,000 ही रहती है, लेकिन जैसे ही आप कैलेंडर ईयर 23 को एनालाइज करेंगे तो इसमें 21,000 के ऊपर जो है वन बी की इन्वेंट्री ऐड हो गई। अब इससे क्या निकल के आ रहा है कि कहीं ना कहीं जो मार्केट में प्राइस राइज हुआ है, अफोर्डेबिलिटी को लेके जो प्रॉब्लम रही है, जो इश्यूज रहे हैं, उसके चलते लोगों ने छोटे कारपेट में रुझान दिखाया है और इसके हिसाब से मार्केट में लॉन्चेज भी छोटे इन्वेंट्री यानी वन बी के बढ़े हैं। वहीं अगर आप जो है ये रेंज को देखें 1.5 से टू बी के बीच में, तो ये 2019 में लगभग 51,000 का इन्वेंट्री लॉन्च था और वो 2020 में जो है घट के सीधा 39,000 हो गया। इसके पीछे एक रीजन ये है कि पूरा का पूरा जो इन्वेंट्री लॉन्च था उसमें ही काफ़ी ड्रेस्टिक चेंज आए थे, काफ़ी नीचे जो है गिरा हुआ था, इसके चलते इसमें भी गिरावट देखी गई और ये थोड़ा सा स्लाइट इंक्रीज होता है 21 में 46,000 और कहीं ना कहीं कैलेंडर ईयर 22 में अगर आप देखें तो इसमें टू बी एच के 51,000 हो जाते हैं, यानी कि ये रिज्यूम कर जाता है प्री कोविड वाले स्टेज पे। लेकिन यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि 23 में जो आपका टू बी एच के के लॉन्चेज हैं वो कम हो गए हैं, यानी कि जो टू बी एच के का बायर है वो कहीं ना कहीं छोटे थ्री बी एच के या उसके ऊपर जो है रुझान दिखाने लगा। अब इसके अगर आगे चले आप 2.5 थ्री बी एच के यानी कि जो starting range of three B H K होता है उसमें अगर आप देखें तो ये 2019 में 11,000 जो है इन्वेंट्री थे, वही सेम लगभग जो है 2020 में भी रहा। बशर्ते 2020 में जो है नंबर ऑफ इन्वेंट्री कम लॉन्च हुए थे, लेकिन ये यूनिट लगभग उतनी ही लॉन्च हुई जो कि starting range of three B H K का होता है। वहीं अगर आप 21 में देखें तो इस पर काफ़ी शार्प इंक्रीज होता है, 21 में सोलह हज़ार आठ सौ उनतीस यूनिट हो जाते हैं और यही चीज़ 2022 में देख, देखेंगे आप काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाती है। यानी ये साफ दिख रहा है कि कोविड का असर दिखा कि टू बी एच के से ज़्यादा जो थ्री बी एच के के लॉन्चेस थे उसमें सीधा अगर आप देखें तो लगभग डबल से ज़्यादा का फर्क आ गया, यानी लोग थ्री बी एच के की तरफ ज़्यादा रुझान दिखाए। लेकिन 23 में अगर आप देखेंगे कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो है ड्रॉप हुआ है, यानी जो starting range of three B H K के होते हैं 900 हज़ार स्क्वायर फीट वाले, उसमें लोग उतना रुझान नहीं दिखाए जितना 2022 में दिखाए थे। लेकिन इसके बाद का जो खेल है यानी बड़े साइज का थ्री बी एच के और जो फोर बी एच के है यानी 3.5 और फोर बी एच के, उसमें अगर आप डेटा देखेंगे तो इसमें काफी फर्क है, यानी 2019 में तो कुछ भी नहीं था, सिर्फ 500 इन्वेंट्री लॉन्च हुए थे इस सेगमेंट में। वहीं अगर आप 2020 में देखेंगे तो लगभग 800 इन्वेंट्री लॉन्च हुए थे। और वही चीज जब आप आगे देखें 21 में, जैसा मैंने आपको बताया, बड़े साइज के अपार्टमेंट का ट्रेंड जब आया है वो कोविड की पहली वेव के बाद देखने को मिला है। यही कारण है कि 2020 के सेकेंड हाफ में इस तरह की इन्वेंट्री, बड़े साइज की इन्वेंट्री में बढ़ोतरी हुई थी। यहाँ की ज-, जब इन्वेंट्री टोटल कम लॉन्च हुए 2020 में, लेकिन उसके बावजूद अगर आप इस सेगमेंट को देखेंगे बड़े साइज का थ्री बी एच के और फोर बी एच के, तो उसमें इंक्रीज आपको दिख रहा है। वही चीज अगर आप 2022 में देखें तो सीधा 2500 हो गया, यानी 500 के आसपास की इन्वेंट्री 2019 में थी और यहाँ पे 5 टाइम्स हो गया। और अगर आप इस समय का डेटा उठा के देखेंगे 2023 का, तो जो बड़े साइज का थ्री बी एच के और फोर बी एच के की इन्वेंट्री है, इसमें सीधा ऑलमोस्ट जो है 9 टाइम्स जो है इंक्रीज हुआ है अगर आप तो 2019 से कंपेयर करेंगे। और यहाँ पे आप देखें कि जो 2022 में लॉन्चेस थे उसका ऑलमोस्ट डबल हो गया है, यानी लोगों ने रुझान दिखाया है बड़े साइज के अपार्टमेंट में। अब सीधा अगर आप शॉप्स में देखें तो शॉप्स की जो इन्वेंट्री थी वो 2019 में काफ़ी ज़्यादा थी, लगभग साढ़े आठ हज़ार इन्वेंट्री मार्केट में थी। लेकिन जैसे ही कोविड आया लोगों के मन में दुविधा हुई और वो लोग शॉप को, शॉप की तरफ और कहीं ना कहीं ऑफिस की तरफ रुझान कम दिखा रहे थे, क्योंकि मार्केट में एक अनसर्टेनिटी थी, लोगों को समझ में नहीं आ रहा था मार्केट किस तरफ जाएगा। और वही चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि साढ़े आठ हज़ार से सीधा पाँच हज़ार, साढ़े पाँच हज़ार, सवा पाँच हज़ार के आसपास आपको 2020 में, 2021 में और 2022 में दिख रहा है। लेकिन अगर आप 2023 देखेंगे तो यहाँ में शॉप की इन्वेंट्री काफ़ी बड़ी मात्रा में आया, यानी कि जो 3 साल था 20, 21, 22 उससे ज़्यादा, लेकिन 19 से थोड़ा कम, यानी कि जो अनसर्टेनिटी थी कोविड के दौरान वो खत्म होती हुई दिखी और दोबारा जो है डेवलपर ने मार्केट में शॉप्स की इन्वेंट्री बढ़ाई और लोगों ने उसे खरीदने पे भी रुझान दिखाया हुआ है। अब अगर आप जो है एक तरीके से ऑफिस स्पेसेस में देखेंगे तो इसमें भी सेम ट्रेंड, यानी कि 2019 में काफ़ी बड़ी मात्रा में थे, 6000 इसके लॉन्चेज हुए थे, लेकिन 20, 21, 22 में आप देखेंगे तो 20, 21 एक जैसा ही रहा है। 2022 में थोड़ा बढ़े हैं, लेकिन 2023 में दोबारा ऑफिसेज के जो सप्लाई हैं वो गिरी है नीचे। इससे एक और संकेत निकल के आ रहा है, अगर सप्लाई ऑफिसेज के कम हुए हैं 2023 में, लॉन्चेज कम हुए हैं, तो ये चीज़ें दिखा रहा है कि आने वाले समय पे ऑफिस के प्राइसेस में इंक्रीमेंट देखा जा सकता है, क्योंकि जब इन्वेंट्री कम होगी तो कहीं ना कहीं प्राइसेस ऊपर जरूर जाएंगे। वहीं अगर आप अदर में जाएं, यानी कि रेजिडेंशियल प्लस कॉमर्शियल में, तो यहाँ साफ देख सकते हैं कि जो 2019 में लॉन्चेस थे उससे 20 21 में कम हुए, 21 में थोड़ा बढ़ा था, लेकिन अगेन 2022 में कम हो गया। यानी ऐसे चीज़ें, ऐसे कॉमर्शियल जो मिक्स में थे रेजिडेंशियल प्लस कॉमर्शियल में, वो 2022 में गिरे थे, लेकिन दोबारा वो 2023 में रिज्यूम कर गए। तो यानी जो कॉमर्शियल मार्केट था वो कहीं ना कहीं स्ट्रेंथन होते हुए दिख रहा है शॉप के केस में। ऑफिस के केस में ये इन्वेंट्री कम हुई है 2023 में, लास्ट ईयर में, कैलेंडर ईयर की बात हो रही है, यानी जैन टू दिसंबर। तो इससे साफ है कि आने वाले समय में ऑफिस के रेंटल और ऑफिस के प्राइसेस में इंक्रीमेंट देखा जा सकता है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी चीज़ निकल के आ रही है वो ये है कि बड़े साइज के जो अपार्टमेंट हैं उस पे लोग रुझान दिखा रहे हैं, यानी बड़े साइजेस के लिए अफोर्डेबिलिटी भी लोगों की बढ़ रही है। लेकिन जो छोटे साइज के अपार्टमेंट बढ़े हैं उससे ये समझ में आ रहा है जो एक तबका है बायर का जो शायद अफोर्ड नहीं कर पा रहा है टू बी एच के लेना हर कोई चाह रहा है, तो वो वन बी एच के की तरफ रुझान जरूर दिखा रहे हैं। तो साथियों आगे बढ़ के अगर आप इसके टेकअवेज को देखेंगे, समरी को देखें फाइनल कि लास्ट ईयर में यानी 2023 में कौन से बड़े लॉन्चेज रहे हैं, 600 इन्वेंट्री के ऊपर के कौन से लॉन्चेज रहे हैं, तो उसे देख लेते हैं। Geras island of joy Wagholi, Amanora Urbano towers Hadapsar, winds of joy Hinjawadi, VTP Dolce Vita Manjari Khurd, Yashwin Arbo Centro Wakad, और आपका हॉर्नबिल हाइट्स जो है वो रिवर व्यू सिटी में आता है, ये रहा है। वीटीपी फ्लेमेंटे वाघोली का रहा है, यशवन इटर्निटी मान में रहा है। सबसे बड़े लॉन्च को अगर आप देखें तो वह गेराज आइलैंड ऑफ जॉय रहा है, जिसमें 1100 यूनिट को मार्केट में उतारा गया। अब ये समझ लेते हैं साथियों कि ऐसे कौन से लोकेशन रहे हैं जो डेवलपर के लिए सबसे ज़्यादा फेवरेबल रहे हैं न्यू लॉन्चेज के लिए। तो उसमें आ जाता है आपका पुनवले ताथौड़े, बानेर बालेवाड़ी महाड़ुंगे, पिंपरी चरोली मोशी और कोथरूड का लोकेशन, जहां पे लॉन्चेज सबसे ज़्यादा हुए हैं। वहीं अगर आप ऐसे लोकेशंस को समझने की कोशिश करें जहां पे लॉन्चेज डिक्रीज हुए हैं, तो वो लोकेशन है केशव नगर मुंडवा और धायरी। यानी अब इन दोनों चीज़ों से क्या निकल के आ रहा है, जो आपका पुणे का नॉर्थ वेस्ट मार्केट है जिसमें आपका बालेवाड़ी, बानेर, महाड़ुंगे, वाकड़, पुनवले, ताथौड़े, रावेत, क्यूले, ये सारे लोकेशन पिंपरी वगैरह को मिला के, मोशी को मिला के जो आ रहे हैं, यहाँ पे लॉन्चेज बहुत ज़्यादा हुए हैं। वहीं अगर आप पुणे के ईस्ट मार्केट को देखें या नॉर्थ ईस्ट मार्केट को कह लिया जाए टू बी प्रिसाइज, तो जो आपका केशव नगर मुंडवा और आपका धायरी लोकेशन है यहाँ पे डिक्रीज हुआ है। तो जहाँ पे इन्वेंट्री कम लॉन्च हुए हैं वहाँ चांसेस ये रहते हैं कि आने वाले समय पे वहाँ प्राइस इंक्रीज हो जाता है, अगर सपोर्ट के लिए उसको इंफ्रा डेवलपमेंट भी उसी तरीके से होता हुआ दिखे। लेकिन जहां लॉन्चेज बहुत ज़्यादा आ रहे हैं वहां का एक ट्रेंड जरूर ये दर्शाता है कि वहां पे प्राइस राइज उस तरीके से नहीं होगा, क्योंकि बदस्तूर जो है नए नए लॉन्चेज मार्केट में ऐड होते जा रहे हैं, नई इन्वेंट्री ऐड होती जा रही है, तो वहां पे मार्केट थोड़ा स्टेगनेंट हो सकता है, यानी आपको प्राइस राइज में स्लो ग्रोथ दिखेगा। और ऐसा लोकेशन यानी कि जो नॉर्थ वेस्ट का लोकेशन है पुणे का, वहाँ पे तमाम लैंड पार्सल भी हैं, यानी कि नए नए लॉन्चेज ऐड होते रहेंगे। तो इसको माइक्रो लेवल पे ज़्यादा जाके और अंडरस्टैंड करना होगा कि अगर आप इस लोकेशन में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपके लिए प्रिसाइजली कौन से लोकेशन को टारगेट करना चाहिए और आपकी नीड क्या है और आपका टारगेट क्या है उस पर्टिकुलर बाइंग से। इसके लिए आपके मन में कोई भी दुविधा हो तो हमने क्वेरी कंसर्न फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसके जरिए आप अपनी समस्या हम तक पहुंचा सकते हैं। कोशिश रहेगी आपकी समस्या का समाधान दिया जाए।
लगातार ऐसे ही डेटा बेस्ड वीडियोस को देखने के लिए, तमाम केस स्टडी को देखने के लिए और तमाम तरह के जो ऑर्डर्स लगातार महारेरा दे रही है या जो बायर के हित में कोई चीज़ हो रहा है, इसके लिए आपको saudaghar से जुड़ना होगा। अभी तक अगर आपने saudaghar को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आपको तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मिलता रहे और हमें मिलता रहे आपका प्रोत्साहन। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।